नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं करिश्मा कौशिक और आप सभी दर्शकों का astro Tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। astro Tak को देख सकते हैं तक ऐप से, यूट्यूब से और फेसबुक से। आज हम बात करेंगे मैच नंबर 33 की, जो कि होने वाला है 17 अक्टूबर 2020 को। दिन होगा शनिवार का। अब शनिवार का दिन है, वीकेंड है, तो इस दिन दो मैचेस होंगे। तो हम बात करेंगे दोपहर के मैच की, जो कि साढ़े तीन बजे होने वाला है दुबई में, यानी Rajasthan Royals versus Royal Challengers Bangalore. तो RCB वर्सेस RR, कौन सी टीम जो है अच्छा परफॉर्मेंस देगी, कौन से प्लेयर्स जो हैं अच्छा प्रदर्शन दिखा सकते हैं, इसी विषय पे चर्चा कर लेते हैं। और साथ ही साथ जनरल प्रेडिक्शंस के अकॉर्डिंग ये भी जान लेते हैं कि कौन सी टीम जो है इस मैच को, यानी मैच नंबर 33 को विन कर सकती है। तो सबसे पहले बात करें डेट की, जिस डेट पे ये मैच होने वाला है। अब मैच नंबर 33 है। अब डेट जो है 17 अक्टूबर 2020 की डेट है। तो टोटल अगर हम देख करके चलें तो इस डेट का हमें मिल रहा है 4 नंबर, जो कि है राहु का। अब अगर हम बात करें टीम्स की, तो सबसे पहले बात करेंगे RR की, यानी राजस्थान रॉयल्स की। अब राजस्थान रॉयल्स की बात करें, जिसके कैप्टन स्टीव स्मिथ हैं, इनकी डेट ऑफ बर्थ है 2 जून 1989 की। अगर हम इनके टोटल की बात करें, यानी इनके डेट ऑफ बर्थ की टोटल की बात करें, तो इनका जो टोटल हमें मिल रहा है वो मिल रहा है 8, यानी जो 8 नंबर है वो शनि को रिप्रेजेंट करता है। अब अगर इनके परफॉर्मेंस की बात की जाए तो इनका परफॉर्मेंस जो है इस मैच में आपको अच्छा देखने को मिल सकता है। जो ये स्टार्टिंग में खेलना शुरू करेंगे तो उस समय पर इनका परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिलेगा, मगर धीरे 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 इनका जो एक स्कोर है वो उतना नहीं बना पाएंगे जितना इनके फैंस इनसे एक्सपेक्ट करेंगे, या ये खुद भी जो एक टारगेट सेट करके चलेंगे उतना स्कोर नहीं बना पाएंगे। इनको बैटिंग करने में कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अच्छा, अगर यहीं पे अगर हम बात करें राजस्थान रॉयल्स की टीम की, तो राजस्थान रॉयल्स की टीम जो है खेलेंगी अच्छा और इसके साथ साथ अपना जो प्रदर्शन है पूरा दिखाने की कोशिश करेंगी, अच्छा प्रदर्शन दिखाने की कोशिश करेंगी, मगर कहीं ना कहीं इनको कुछ चुनौतियों का सामना भी करना पड़ सकता है, जिसकी वजह से ये कुछ खास स्कोर नहीं बना पाएंगी। ये मैच जो रहेगा थोड़ा सा अगर देखा जाए तो अलग सा रह सकता है, क्योंकि इस मैच में कोई ना कोई प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। क्योंकि इसी तरह से अगर हम RCB की बात करें, यानी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की, तो पहले तो हम इसके कप्तान की ही बात करेंगे, यानी विराट कोहली की। तो इनका डेट ऑफ बर्थ जो है वो है 5 नवंबर 1988। अगर हम इनका टोटल देखें तो इनका टोटल हमें मिल रहा है 6, छह जो रिप्रेजेंट करता है वो शुक्र को रिप्रेजेंट करता है। यहीं पे अगर हम इनकी कुंडली की बात करें तो कुंडली इनकी धनु लग्न की कुंडली है, राशि इनकी कन्या है। अब अगर हम बात करें इस समय पर, जिस समय पे ये मैच होगा, जिस तिथि पे मैच होगा, उस समय पर प्राण दशा में इनके शनि जो है चल रहा होगा। तो शनि इनके लग्न भाव में बैठा हुआ है। काफी हद तक एफर्ट्स ये डालने की कोशिश करेंगे, स्कोर भी अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे, मगर इनके एफर्ट्स जो हैं वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा गड़बड़ा सकते हैं। यानी अगर देखा जाए तो कुछ लापरवाहियों के कारण ये आउट होने की इनकी संभावना बन रही है। यानी अगर देखा जाए तो बहुत अच्छा ये स्कोर नहीं बना पाएंगे। स्टार्टिंग में अच्छा खेलेंगे, प्रदर्शन अच्छा दिखाएंगे, मगर एक टाइम आ सकता है जिसमें ये बहुत अच्छा प्रदर्शन ना दिखाएं और जो एक टारगेट इन्होंने सेट किया होगा उस पर नहीं खरे उतरेंगे। दूसरी चीज, अगर हम RCB की बात करें, यानी इनकी टीम प्लेयर्स की बात करें, तो इनका प्रदर्शन अच्छा रहेगा। स्टार्टिंग में इनका जो प्रदर्शन रहेगा वो बहुत कुछ खास आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा, मगर धीरे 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 ये एक परफॉर्मेंस जो है अपनी अच्छी दिखा सकते हैं। अगर हम बात करें अब Rajasthan Royals के प्लेयर्स की, तो David Miller, Ben Stokes, Tom Curran, Shashank Singh, ये जो प्लेयर्स हैं ये अपना अच्छा प्रदर्शन मैच नंबर 33 में दिखा सकते हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें RCB के कौन-कौन से प्लेयर्स हैं जो अच्छा प्रदर्शन दिखा सकते हैं, तो एरन फिंच है, इसके साथ साथ क्रिस मॉरिस हैं और मोहम्मद सिराज हैं, देवदत्त पेडिकल हैं। ये जो प्लेयर्स हैं ये अपना परफॉर्मेंस RCB में अच्छा दिखा सकते हैं इस मैच को लेकर के। अब हम बात कर रहे थे कि इस मैच की, क्योंकि इस मैच में कुछ हो सकता है, या तो पिच प्रॉब्लम हो या कोई और तरह की अलग परेशानियां हो, क्योंकि दोनों ही टीम्स के बहुत एफर्ट्स लगेंगे रन्स बनाने में, यानी स्कोर करने में दोनों ही टीम्स के बहुत एफर्ट्स लगेंगे। ऐसा नहीं है कि एक टीम बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाएगी, दूसरी टीम अच्छा परफॉर्म नहीं करेगी, दोनों ही टीम के बराबर एफर्ट्स लगेंगे। मैच जो है अच्छा होगा, इंटरेस्टिंग होगा, मगर अगर हम बात करें पहले बैटिंग करने के चांसेस जो हैं वो RCB के बन रहे हैं इस मैच में। और इसके अलावा अगर हम बात करें कि इस मैच को कौन विन कर सकता है, तो देखिए दोनों के ही एफर्ट्स लगेंगे। मतलब कहने का अर्थ यह है कि दोनों ही टीम्स के बीच में कांटे की टक्कर होगी, दोनों ही एक दूसरे का स्कोर जो है वो चेस करने की कोशिश करेंगे। मगर इस मैच को अगर देखा जाए तो RCB विन कर सकते हैं, इनके स्ट्रॉन्ग चांसेस बन रहे हैं इस मैच को विन करने के लिए। तो ऐसे ही और भी जनरल प्रेडिक्शंस लेकर के आऊंगी मैं केवल astro Tak पे। देखते रहिए IPL, देखते रहिए astro Tak. मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार, जय श्री।